तो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत है आपका आपके प्यारे से चैनल Jrtutorials में। तो जैसा आप लोग ने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि हमने पढ़ा था सेक्सुअल Reproduction और एसेक्सुअल Reproduction के बारे में प्लांट के अंदर के, तो ये आज हम लेक्चर टू पढ़ने वाले, ठीक है, ये सेकंड लेक्चर है उसी चीज का। तो आज हम लोग थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे एसेक्सुअल Reproduction के बारे में कि एसेक्सुअल Reproduction में कौन कौन सी चीजें होती है और कितनी चीजें हमको पढ़नी है, ठीक है। तो जनरली मैंने आपको क्या बताया था एसेक्सुअल Reproduction के बारे में कि जिसके अंदर, ठीक है, याद करो, जिसके अंदर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, ठीक है, जिसके अंदर फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस नहीं होता उसे हम लोग कहते हैं एसेक्सुअल Reproduction, ठीक है। तो ये एक इजी मेथड है किसी भी रिप्रोडक्टिव टेक्निक को पहचानने का कि यहाँ पे सेक्सुअल Reproduction हो रहा है या फिर एसेक्सुअल Reproduction हो रहा है, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो जहां पे भी फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, एसेक्सुअल Reproduction, ठीक है, सही बात है। तो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि हमें कौन कौन सी चीजें पढ़नी है। सबसे पहले हमें पढ़ना है बडिंग के बारे में, ठीक है, बड सॉरी हाँ बडिंग के बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट हमें पढ़ना है बाइनरी फिशन के बारे में, जो मैंने पहले लिख दिया है, कोई बात नहीं, चलता है, ठीक है। तो बाइनरी फिशन के बारे में पढ़ेंगे, बडिंग के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम लोग पढ़ेंगे फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, कैसे बॉडी फ्रेगमेंट होती है, ठीक है। फिर स्पोर्स फॉर्मेशन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, कैसे स्पोर्स फॉर्म हो रहे हैं, ठीक है। वेजिटेटिव प्रोपगेशन क्या होता है वो भी हम लोग सीखेंगे। चलेगा, स्टार्ट करें, स्टार्ट करते हैं हमारा पहला टॉपिक जिसका नाम है बाइनरी फिशन। अब देखो, वर्ड से ही हम लोग को समझ में आ जाना चाहिए कि ये हमको कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या वर्ड है, बाइनरी फिजन, ठीक है। फिजन का मतलब होता है दो पार्ट में डिवाइड हो जाना। जैसे फ्यूजन का मतलब होता था मिक्स होना, ठीक है, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट फ्यूज हो जा रहे थे ना, वैसे ही अब यहाँ पे क्या हो रहा है, फिजन हो रहा है। फिजन का मतलब क्या होता है, एक में एक और चीज है, एक सेल है, वो क्या हो जाएगा, दो सेल में क्या हो जाएंगे, डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है। एक इंडिविजुअल, एक ऑर्गेनिज्म क्या करता है, दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक एग्जाम्पल है, एक एल्गी का एग्जाम्पल है, ठीक है, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इसके अंदर ये कौन सा एल्गी आपको बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को पढ़ने वाले हैं कि इसके अंदर कैसे फिजन हो रहा है, ठीक है, कैसे ये क्या कर रहा है, अपने आप को डिवाइड कर रहा है। तो देख रहे हो आप यहाँ पे एक सेल है, इसे हम लोग पेरेंट सेल हमेशा कहेंगे। जो सबसे ऊपर वाला सेल है इसे हम लोग क्या, कौन सा सेल कहेंगे, पेरेंट सेल। तो सबसे अंदर सबसे पहले क्या होगा, पेरेंट सेल के अंदर, ठीक है, इसका जो न्यूक्लियस है वो सबसे पहले डिवाइड होगा। हम लोग ने माइटोसिस में पढ़ा है, ठीक है, इलेवेंथ में हम लोग ने पढ़ा है ना माइटोसिस और मियोसिस। तो माइटोसिस में क्या होता है, सबसे पहले न्यूक्लियस का डिवीजन होता है जिसे कार्योकाइनेसिस कहा जाता है। तो सबसे पहले क्या होगा, इसका न्यूक्लियस डिवाइड होगा। देख रहे हो यहाँ पे न्यूक्लियस क्या हो रहा है, दो हिस्सों में डिवाइड हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, न्यूक्लियस क्या हो जाएगा, दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। और उसके बाद इसका जो साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म वाला हिस्सा होता है वो भी क्या हो जाएगा, दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। और अब हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे दो डॉटर सेल बन चुके हैं, ठीक है। क्या कहेंगे इसे हम लोग, दो डॉटर सेल्स यहाँ पे बन चुके हैं। समझ में आ रहा है? ठीक है, इतनी बातें समझ में आई। तो ये सिंपल सा है बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन मैंने क्या बोला कि एक सेल है, ठीक है, एक सेल है, एक एल्गी है, वो क्या होगा, दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, एक सेल है वो क्या हो जाएगा, दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। समझ में आ रहा है? एमीबा के अंदर देखने मिलता है ये, ठीक है, एक ऑर्गेनि एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जिसका नाम है एमीबा, ठीक है, उस एमीबा के अंदर ये देखने मिलता है, जो हम लोग ने पढ़ा है ऑलरेडी प्लांट किंगडम में इलेवेंथ में, याद रखो, ठीक है, इलेवेंथ का नॉलेज बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि इलेवेंथ में हम लोग ने बहुत सारी बेसिक चीजें पढ़ी है और उसी चीज को हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं आगे। ठीक है, बायोलॉजी एक ऐसा ही सब्जेक्ट है, बायोलॉजी एक स्टोरी की तरह है, मतलब आपको पहले की चीज पता है तो आप उस स्टोरी को आगे भी समझ सकते हो। समझ में आ रहा है? और मैं आपको मैं आपकी बायोलॉजी एकदम ईजी बना दूंगा, आप टेंशन मत लीजिए, बस लेक्चर्स को देखते रहिए। समझ में आया? तो ये समझ में आपको क्या होता है बाइनरी फिजन, ठीक है, एक सेल क्या होगा, दो पार्ट्स में क्या हो जाएंगे, डिवाइड हो जाएंगे। One individual divide into two individual, ठीक है, a single individual which divides into two individual, इसे हम लोग क्या कहते हैं, बाइनरी फिजन। ठीक है, अब बाइनरी फिजन तीन प्रकार के होते हैं, आ जाओ देख लेते हैं। सबसे पहला जो टाइप है उसे हम लोग कहते हैं सिंपल बाइनरी फिजन। क्या कहते हैं? Simple binary fission. अब ये बाइनरी फिजन किस बेसिस पे डिवाइड है, ठीक है, तो ये डिवाइड है इसके डिवीजन के ऊपर, कैसा फिजन हो रहा है, किस एक्सिस में फिजन हो रहा है। एक्सिस पता है ना आपको, ये एक एक्सिस है, ये एक एक्सिस है, तो जिस एक्सिस में फिजन हो रहा है उसके हिसाब से हम लोग ने तीन टाइप्स के बाइनरी फिजन पढ़ने हैं। ठीक है, तो सबसे पहला है simple binary fission. Simple binary fission में क्या पढ़, कौन कौन सी चीजें आएंगी, तो जैसे मैंने आपको बताया अभी, ठीक है, एमीबा का एग्जाम्पल बताया, तो ये एक सिंपल बाइनरी फिजन है। मतलब अब देखो एमीबा का जो स्ट्रक्चर है वो डिपेंड नहीं करता, वो कभी भी चेंज होता रहता है, इरेगुलर होता है एमीबा का स्ट्रक्चर। ठीक है, तो ये किसी भी प्लेन से डिवाइड हो जाएगा, देख रहे हो, चाहे इस प्लेन से डिवाइड हो जाए, चाहे वो ऐसे डिवाइड हो जाए, चाहे वो ऐसे डिवाइड हो जाए, ये वेरी नहीं करता। अगर कोई ऑर्गेनिज्म जिसका प्लेन वेरी नहीं करता, प्लेन इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन उसका डिवीजन फिर भी हो रहा है, तो ऐसे डिवीजन को हम लोग क्या कहेंगे, सिंपल बाइनरी फिजन। ठीक है, दूसरा है लॉन्जिट्यूडनल, एक सेकेंड, थोड़ी सी, ठीक है चलेगा। तो दूसरा है लॉन्जिट्यूडनल। लॉन्जिट्यूडनल का मतलब क्या होता है आपको पता है, लॉन्जिट्यूडनल मतलब स्ट्रेट चीजें होती है। तो फॉर एग्जांपल कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म है वो यहाँ से बीच से डिवाइड हो जाए, ठीक है, एक ऑर्गेनिज्म है जो क्या हो यहाँ से बीच से डिवाइड हो जाए, और ये कैसा ऑर्गेनिज्म बना देगा, ऐसे दो सेल्स बन जाएंगे। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अगर ये इस प्लेन से डिवाइड होगा, ठीक है, अगर ये वाई एक्सिस वाली प्लेन से डिवाइड होगा तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, longitudinal binary longitudinal binary fission. ठीक है, अब ये देख लेना वाई एक्सिस है कि एक्स एक्सिस है, थोड़ी सी मैथ स्ट्रांग है, मेरी नहीं है, तुम लोग की स्ट्रांग होगी। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो लॉन्जिट्यूडनली अगर ये डिवाइड हो रहा है तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, लॉन्जिट्यूडनल बाइनरी फिशन। ये किसके अंदर देखने मिलता है, ये हमें देखने मिलता है यूग्लीना के अंदर। ठीक है, अब देखो यूग्लीना एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, फिर भी इसके अंदर कौन सी डिवीजन हो रही है, बाइनरी फिशन हो रही है। ठीक है, next third type, third type होता है ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन।
क्या होता है? Transverse binary fission. अब हम लोग ने बायो में बहुत बहुत टाइम हम लोग ने ट्रांसवर्स सेक्शन पढ़ा होगा। ट्रांसवर्स सेक्शन मतलब क्या होता है, एक कोई ऐसा सेल होता है उसको हम लोग यहाँ से कट कर देते हैं, ठीक है। एक कोई ऐसा सेल होता है उसको हम लोग ट्रांसवर्सली कट करते हैं, ठीक है। और अगर, ठीक है, ऐसे हम लोग कट करते हैं और उसको हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। तो अगर ऐसा कोई डिवीजन है, अगर ऐसे कोई ऑर्गेनिजम्स हैं जो ये ऐसे प्रेजेंट है, ठीक है, और ये ट्रांसवर्सली कट हो रहे हैं, कैसे कट हो रहे हैं? ट्रांसवर्सली कट हो रहे हैं, और यहाँ पे आगे चल के दो ऑर्गेनिजम्स फॉर्म हो रहे हैं, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, दिख रहा है, ठीक है। इन सेल्स को हम लोग क्या कहेंगे? डॉटर सेल्स। क्या कहेंगे इसे हम लोग? Daughter cells. तो अगर कोई भी सेल्स ट्रांसवर्सली डिवाइड हो रहा है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन, ठीक है। क्या कहेंगे हम लोग? Transverse binary fission. और ये किसके अंदर देखने मिलता है हम लोग को? पैरामीशियम के अंदर देखने मिलता है। एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको जितनी भी चीजें बताऊंगा, बाइनरी फिजन बताऊंगा, बडिंग बताऊंगा, उसके सबके एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं, क्योंकि एमसीक्यू लिए, एमसीक्यू के लिए मोस्टली ये चीजें आती है, ठीक है। तो ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन में आपको कौन सा एग्जाम्पल याद रखना है? पैरामीशियम याद रखना है। पैरामीशियम का स्ट्रक्चर कैसा होता है? ये देखो, ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, एक स्लीपर की तरह स्ट्रक्चर होता है, इसलिए इसको स्लीपर फ्लूक भी कहा जाता है, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर कुछ स्लीपर से मिलता जुलता है। तो ये क्या होता है? ट्रांसवर्सली डिवाइड हो जाता है, यहाँ से ऐसे करके इसका डिवीजन होता है। फिर ये आगे चल के एक नया ऑर्गेनिज्म बनता है और इसका ये वाला पोर्शन आगे चल के एक न्यू ऑर्गेनिज्म फॉर्म करता है। समझ में आ रहा है? ठीक है। तो ये हो गया transverse binary fission, simple binary fission और लॉन्जिट्यूडनल बाइनरी फिशन। समझ में आया बाइनरी फिशन क्या होता है? ठीक है, समझ में आ रहा है? कमेंट करते जाना अगर समझ में आ रहा है तो, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बडिंग, ठीक है। तो बडिंग में हम लोग क्या सीखना है? देखो बडिंग दो प्रकार की होती है। एक हम लोग को पढ़ना है एक्सटर्नल बडिंग, जो तुम लोग आज तक पढ़ते आए हो, टेंथ में पढ़ा है हम लोग ने हाइड्रा, ठीक है। हाइड्रा का ये पेरेंट बॉडी है, इस पेरेंट बॉडी के ऊपर एक छोटा सा बड ग्रो हो जाता है, ठीक है। ये मेरी पेरेंट बॉडी है और इसके ऊपर यहाँ से एक छोटा सा बड ग्रो हो जाएगा। अब वो बड क्या करेगा, धीरे धीरे पेरेंट के ही बॉडी से न्यूट्रिशन लेता रहेगा, ठीक है, न्यूट्रिशन लेता रहेगा और धीरे धीरे मैच्योर होता जाएगा। अब जैसे ये कंप्लीटली मैच्योर हो जाएगा, ये पेरेंट की बॉडी से डिटैच हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ठीक है, और ये अपनी इंडिपेंडेंट लाइफ स्टार्ट कर रहा कर देता है। समझ में आ रहा है? तो ये एग्जाम्पल है हाइड्रा का। सेकंड एग्जाम्पल ईस्ट का, जो तुम्हारे बुक में दिया हुआ है, ठीक है। ईस्ट मल्टीपल बर्ड्स फॉर्म कर देता है, ठीक है, ईस्ट बहुत सारे बर्ड्स फॉर्म कर देता है एक ही साथ में, मल्टीपल बर्ड की कंडीशन है, ठीक है। यहाँ पे कड़ी आ, काफी सारे बर्ड्स फॉर्म हो जाते हैं और यहाँ पे भी चीजें वही है। ये भी क्या होगा, पेरेंट बॉडी के अंदर से न्यूट्रिशन लेते रहेगा और जैसे ही ये पूरी तरह से मैच्योर हो जाएगा, पूरी तरह से बढ़ जाएगा, ये क्या हो जाएगा, इसके बॉडी के पेरेंट की बॉडी से क्या हो जाएगा, डिटैच हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ये देखो, ये इसके बॉडी पे एक्सटर्नली ग्रो हो रहा है, ये जो बर्ड है ये इनकी बॉडी पे एक्सटर्नली आ रहा है, बाहर आ रहा है, इसलिए इसे हम लोग कहते हैं एक्सटर्नल बडिंग, ठीक है। इसे इसलिए हम लोग इसे क्या कहते हैं, एक्सटर्नल बडिंग। अब आ जाओ, एक और टाइप होता है बडिंग का जिसका नाम है इंटरनल बडिंग।
ठीक है, तो याद करो इलेवेंथ में तुम लोग ने लेसन पढ़ा था किंगडम एनिमेलिया करके, और उसका सबसे पहला फाइलम था पॉरीफेरा, याद आ रहा है? ठीक है, सबसे पहला फाइलम था पॉरीफेरा, जो सबसे प्रिमिटिव ऑर्गेनिजम्स था किंगडम किंगडम एनिमेलिया में। ठीक है, तो पॉरीफेरा कैसा दिखता था? कुछ ऐसा मटके की शेप का दिखता था, याद आ रहा है? कुछ ऐसा दिखता था पॉरीफेरा। ठीक है, स्पॉन्जेस भी कहते हैं इसे, समझ में आ रहा है? ठीक है, तो ये एक पॉरीफेरा, एक जनरल पॉरीफेरा का स्ट्रक्चर है, और इसमें यहाँ पे छोटे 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 होल्स होते हैं, जिसके वजह से यहाँ पे पानी अंदर जाता है। इलेवन में पढ़ा है ना आपने, ठीक है, यहाँ से वाटर इंटेक होता है और यहाँ से वाटर बाहर जाता है। ये इसका वाटर सिस्टम है, कैनाल सिस्टम बोलते थे इसको, जिसके वजह से इसका डाइजेस्टिव सिस्टम भी वर्क करता था। यही इसका डाइजेस्टिव सिस्टम है और यही इसका एक्सक्रीटरी सिस्टम है। ठीक है, जैसे इन पोर्स के अंदर से पानी जाता था, ये कुछ फूड मॉलिक्यूल्स को वहां से कैप्चर कर लेता था और उससे क्या करता था, डाइजेस्ट कर लेता था। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ छोटे छोटे होल्स पड़े होते हैं। ठीक है, ये स्पॉन्जेस की बात हो रही है। तो अगर मैं क्या करूं, ठीक है, अगर मैं क्या करूं, इन स्पॉन्जेस को बीच से ऐसे काट दूं, ठीक है, इन स्पॉन्जेस को क्या करूं, मैं ऐसे बीच से कट कर दूं तो कैसा दिखेगा? देखो, ये उस स्पॉन्जेस की वॉल्स है, दिख रहा है? अगर मैंने इसको ऐसे बीच से कट कर दिया तो यहाँ पे इसकी वॉल्स वॉल्स दिखेगी। इन वॉल्स के अंदर, ठीक है, इन वॉल्स के अंदर यहाँ पे एक छोटा सा बर्ड फॉर्म हो जाता है बच्चों। ठीक है, यहाँ पे देखो कैसा बर्डिंग फॉर्म, यहाँ पे कैसे बर्ड थे, बर्ड बाहर फॉर्म हो रहे थे, लेकिन यहाँ पे इन वॉल्स के अंदर एक बर्ड फॉर्म हो जाता है। इस बर्ड को हम लोग कहते हैं जिम्यूल। ठीक है, इन इस बर्ड को हम लोग क्या कहते हैं, जिम्यूल। ठीक है, और इस पूरी प्रोसेस को जिम्यूल बन, इस जिम्यूल बनने की प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, जिम्यूल फॉर्मेशन। ठीक है, तो आपके बुक में दिया हुआ छोटा सा जिम्यूल फॉर्मेशन के बारे में, समझ में आ रहा है किसके अंदर देखने मिलती है ये, स्पॉन्जेस के अंदर। अब ये जिम्यूल आगे चल के अगर ये बड़ा सा बॉडी है जो पेरेंट का बॉडी है, ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा, कुछ टाइम बाद मर जाएगा इसके सेल्स, तो ये जिम्यूल क्या हो जाएगा, बॉडी से अलग हो जाएगा और ये आगे चल के एक नया स्पॉन्जेस बनाएगा। ठीक है, ये आगे चल के कंप्लीट न्यू ऑर्गेनिज्म फॉर्म करेगा। तो समझ में आया आपको बडिंग क्या होता है? ठीक है, छोटे से बर्ड ग्रो हो जा रहे हैं। तो इसमें आपको ये तीन एग्जाम्पल्स याद रखने हैं। अगर हम लोग एक्सटर्नल बडिंग की बात करें तो आपको तीन एग्जाम्पल याद रखने हैं। पहला है हाइड्रा, ठीक है, हाइड्रा के अंदर देखने मिलती है, दूसरा ईस्ट, ठीक है, और तीसरा हमें इंटरनल बडिंग के अंदर कौन सा याद रखना है, स्पॉन्जेस। ठीक है, समझ में आया? आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पे। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड है स्पोर फॉर्मेशन की। अब स्पोर फॉर्मेशन क्या होता है? स्पोर्स फॉर्मेशन आप लोग ने टेंथ में भी पढ़ा होगा और मैं वापस बताता हूं आपको। आप लोग ने टेंथ में फंगस का एग्जाम्पल पढ़ा होगा। जैसे एक फंगस होता है यहाँ पे और इसके ऊपर ऐसे बड़ी सी बॉडी होती है। ठीक है, अब इस बॉडी में ये बहुत सारे छोटे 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 सेल्स बना लेता है। ठीक है, बहुत सारे छोटे छोटे क्या बना लेता है, सेल्स बना लेता है। और जब ये सेल्स पूरी तरह से मैच्योर हो जाते हैं, ठीक है, तो ये क्या करेगा, यहाँ से अपनी इस बॉडी को यहाँ से बर्स्ट करेगा और ये सारे सेल्स क्या हो जाते हैं, यहाँ से हवा में रिलीज हो जाते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। और ये सेल्स कहीं भी किसी भी न्यूट्रिटिव मीडियम में जब जाके पड़ेंगे, ठीक है, और तब वहां से एक नया फंगस ग्रो हो जाएगा। इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं स्पोर फॉर्मेशन। यहाँ पे छोटे छोटे क्या बन रहे हैं, स्पोर्स बन रहे हैं, ठीक है। तो हमारी बुक में एक स्पोर्स फॉर्मेशन का एग्जाम्पल दिया हुआ है, जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ है क्लेमाडोमोनास का, ठीक है। क्लेमाडोमोनास क्या होता है, ग्रीन एल्गी होता है। वापस इलेवेंथ, इलेवेंथ बहुत जरूरी है, ठीक है। तो इलेवेंथ में हम लोग किंगडम प्लांटे में ही पढ़ा था ग्रीन एल्गी, ठीक है। थैलोफाइटा, थैलोफाइटा का सबसे पहला डिवीजन ग्रीन एल्गी। तो क्लेमाडोमोनास एक टाइप का ग्रीन एल्गी है जो क्या, कौन सा reproduction का टाइप दिखाता है, स्पोर फॉर्मेशन दिखाता है, ठीक है। तो इसके अंदर छोटे छोटे स्पोर्स फॉर्म होते हैं, ये जो दिख रहे हैं रेड कलर के, ये छोटे छोटे स्पोर्स है। इन स्पोर्स को हम लोग कहते हैं जू स्पोर्स। क्या कहते हैं इसे हम लोग, जू स्पोर्स कहते हैं। और इस जू स्पोर्स के ऊपर छोटे छोटे फ्लैजेला लगे होते हैं, ठीक है। इनकी बॉडी फ्लैजेलेटेड होती है, फ्लैजेला के हेल्प से लोग क्या करेंगे, मूव कर सकते हैं, ठीक है। With the help of flagella they can move where they want, ठीक है। और जहां पे भी इनको न्यूट्रिशन मिलेगा वहां पे एक नया क्लेमाडोमोनास ग्रो हो जाएगा, ठीक है। लिख दो यहाँ पे, ये क्या है, एक फ्लैजेला है, ठीक है। तो अब इसके बॉडी में फ्लैजेला प्रेजेंट है, मतलब ये फ्लैजेलेटेड बॉडी है, ठीक है। ये एग्जाम्पल किसका है, क्लेमाडोमोनास का, ठीक है। जैसे ये मैच्योर होगा यहाँ से क्या रिलीज हो जाएंगे, सारे जू स्पोर्स रिलीज हो जाएंगे। और ये जो छोटा सा आपको दिख रहा है ये organism, plant cell, plant body, जिसके अंदर ये जू स्पोर्स फॉर्म हो रहे हैं, इसे हम लोग कहते हैं जू स्पोरेंजियम। कुछ नहीं है, जहां पे जू स्पोर्स फॉर्म हो रहे हैं उसे हम लोग क्या कहेंगे, जू स्पोरेंजियम, ठीक है। स्पोरेंजियम मतलब क्या, फॉर्मेशन ऑफ स्पोर्स। कौन सा स्पोर्स फॉर्म हो रहा है, जू स्पोर्स, इसलिए इसको हम लोग क्या कहेंगे, जू जू स्पोरेंजियम, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, इजी इजी नाम है, ठीक है। इसको मैं मिटा दूं क्योंकि मुझे ये एक्सप्लेन करना है थोड़ा सा। इसके नोट्स आपको मिल जाएंगे अगर आपको पता नहीं हो, अगर आप नए आ, कोई आप नया इसमें से वीडियो देख रहा हो तो हम आपको बताते हैं कि हमारा टेलीग्राम पे एक चैनल भी है, ठीक है, जिसका नाम है Jrtutorials। आप टेलीग्राम का ऐप डाउनलोड करें, वहाँ पे सर्च करें Jrtutorials और वहाँ पे आपको इसके सारे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसकी भी कोई दिक्कत नहीं, बस आप यहाँ पे कंसेप्ट समझिए, ठीक है। कंसेप्ट बहुत जरूरी समझना क्योंकि ट्वेल्थ में ट्वेल्थ का सिलेबस बहुत बड़ा है, ठीक है। सारी चीज़ें आप रट नहीं सकते, ठीक है, सारी चीज़ों को आप मेमोराइज नहीं करना पॉसिबल है, तो आपको कंसेप्ट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वास्ट सिलेबस है ट्वेल्थ का, ठीक है। समझ में आया क्लेमाडोमोनास के अंदर स्पोर्स फॉर्मेशन क्या हो रहा है। वैसे ही एक और सेम दिया हुआ है स्पोर्स फॉर्मेशन में ही, जिसका नाम है पेनिसिलियम। पेनिसिलियम के अंदर भी स्पोर फॉर्मेशन होता है, लेकिन इसके अंदर कुछ अलग स्पोर्स होते हैं। देखो इसके अंदर इसके बॉडी के इंटरनली स्पोर्स फॉर्म हो रहे थे, लेकिन इस पे इंटरनली स्पोर्स नहीं फॉर्म हो रहे। ये जो दिख रहे हैं ब्लू कलर के, ठीक है, ये स्पोर्स इसके बॉडी के बाहर फॉर्म होते हैं, ठीक है। इसके बॉडी के कहाँ फॉर्म होते हैं, बाहर फॉर्म होते हैं। और इन स्पोर्स को हम लोग कहते हैं, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है, यहाँ पे देखो स्पोर्स बनाए जो मैंने, इन स्पोर्स को हम लोग कहते हैं कोनेडिया स्पोर्स।
क्या कहते हैं इसे हम लोग, कोनिडिया स्पोर्स, ठीक है। अब कोनिडिया स्पोर्स फॉर्म हो रहा है, इसीलिए इस प्रोसेस को भी हम लोग क्या कहेंगे, कोनिडिया फॉर्मेशन, ठीक है। सिंपल है, कोनिडिया स्पोर्स फॉर्म हो रहे हैं, इसीलिए हम लोग क्या कहेंगे, कोनिडिया फॉर्मेशन। और ये किसके अंदर देखने मिलती है, पेनिसिलियम के अंदर देखने मिलती है। पेनिसिलियम एक बैक्टीरिया है, जिस बैक्टीरिया के अंदर हमको क्या देखने मिलता है, कोनिडिया फॉर्मेशन। ये एक टाइप का स्पोर फॉर्मेशन है, ठीक है। और ये क्लेमाडोमोनास ये एक टाइप का ग्रीन एल्गी है, ठीक है, बताया मैंने अभी आपको। तो आई होप आपको ये भी समझ में आ गया होगा स्पोर फॉर्मेशन क्या होता है, स्पोर्स फॉर्मेशन, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड है फ्रेगमेंटेशन की, ठीक है। अब आपको नाम से पता चल रहा होगा फ्रेगमेंटेशन में क्या होना चाहिए कि बॉडी फ्रेगमेंट्स में डिवाइड हो जानी चाहिए। फ्रेगमेंट्स मतलब क्या होता है, छोटे छोटे टुकड़े, ठीक है। तो बहुत सारे रीजन, ये देखो ये एक स्पाइरोगायरा है जो जनरली आपको पॉन्ड्स में मिलता है, ठीक है। रिवर्स में ज्यादा नहीं मिलता क्योंकि रिवर्स का पानी फ्लो होता रहता है, लेकिन पॉन्ड्स का पानी एक जगह पे रुका हुआ रहता है। तो आप जो ग्रीन ग्रीन कलर का ऊपर ऊपर देखते हो ना, वो जनरली क्या होता है, स्पाइरोगायरा होता है, ठीक है। तो स्पाइरोगायरा क्या करता है, सर्टन कंडीशन ये खुद की बॉडी को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लेता है। ये क्या करेगा, छोटे छोटे पार्ट्स में खुद की बॉडी को डिवाइड कर लेता है, मतलब अपने बॉडी को फ्रेगमेंट्स में बांट देता है, ठीक है। एक ही बॉडी को, ये पेरेंट सेल की बॉडी को क्या करेगा, छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में बांट बांट देगा। अब कभी कभी कुछ एनिमल्स की वजह से भी ये फ्रेगमेंटेड हो जाते हैं, कभी कभी ये खुद से फ्रेगमेंट कर लेते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। और इसका हर फ्रेगमेंट, जैसे यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल एक फ्रेगमेंट बना इसका छोटा सा, ठीक है, तो ये एक नया ऑर्गेनिज्म बनेगा। यहाँ पे दूसरा एक फ्रेगमेंट आया, ठीक है, ये एक दूसरा ऑर्गेनिज्म बनेगा, ठीक है। जो ये, और आपको पता होना चाहिए स्पाइरोगायरा मल्टी सेलुलर होता है, हमेशा याद रखना, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर बड़े सारे सेल्स होते हैं, ठीक है। तो मल्टी सेलुलर स्पाइरोगायरा के अंदर कौन सी प्रोसेस होती है reproduction की, फ्रेगमेंटेशन, ठीक है। एग्जाम्पल्स बहुत जरूरी है, एग्जाम्पल्स आपको सबके पता होना चाहिए, ठीक है। कौन कौन से एग्जाम्पल्स हम लोग ने अभी तक देखे, ध्यान दो यहाँ पे वापस एक बार, ठीक है। सबसे पहला हम लोग ने क्या देखा, बाइनरी फिजन, ठीक है। बाइनरी फिजन में कौन कौन से एग्जाम्पल देखे, सबसे पहला कौन सा था, एमीबा का एग्जाम्पल दिया था, ठीक है, अमीबा का एग्जाम्पल दिया था जिसके अंदर सिंपल बाइनरी फिजन होता था। फिर दूसरा हम लोग ने क्या पढ़ा, लॉन्जिट्यूडनल बाइनरी फिजन। लॉन्जिट्यूडनल मतलब क्या, वो लॉन्जिट्यूडनली डिवाइड हो रहा है, तो उसके अंदर किसका एग्जाम्पल हम लोग को याद रखना है, यूग्लीना का एग्जाम्पल याद रखना है, ठीक है। और नेक्स्ट हम लोग ने क्या पढ़ा, transverse binary fission. Transverse binary fission के अंदर हमको किसका एग्जाम्पल याद रखना है, बताओ बताओ बताओ। हाँ तो देखो इसके अंदर सिंपल है, ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन मैंने आपको बताया था, ये एक स्लीपर टाइप ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है, इसलिए इसलिए स्लीपर फ्लूक भी कहा जाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो आप, मैंने अभी पढ़ा है आपको, ठीक है, अभी जस्ट वीडियो रिवाइंड करके देख लो, इसका सब चीज पढ़ा दिया है मैंने। नेक्स्ट क्या करना है अपने को, बडिंग याद रखना है। बडिंग दो प्रकार की होती है, एक एक्सटर्नल बडिंग और एक इंटरनल बडिंग, ठीक है। इंटरनल में आपको स्पोर्स याद रखने हैं, स्पॉन्जेस के अंदर होता है, और एक्सटर्नल में आपको हाइड्रा याद रखना है और ईस्ट याद रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट स्लाइड में आ जाओ। अभी हम लोग ने स्पोर्स पढ़ा, स्पोर्स फॉर्मेशन पढ़ा। स्पोर्स फॉर्मेशन इसके अंदर होती है, क्लेमाडोमोनास के अंदर होती है, जो बॉडी इंटरनली स्पोर्स रिलीज करता है, और एक्सटर्नली स्पोर्स बनते हैं किसके अंदर, पेनिसिलियम के अंदर, ठीक है, समझ में आया। और फ्रेगमेंटेशन मैंने अभी आपको बताया ये किसके अंदर होती है, स्पायरोगायरा के अंदर होती है। इतनी बातें समझ में आई। नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाओ। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वेजिटेटिव प्रोपगेशन। अब वेजिटेटिव प्रोपगेशन का मतलब क्या होता है, नॉर्मली जो प्लांट होता है वो सीड से जर्मिनेट होता है, ठीक है। हम सबको पता है कि अगर हम लोग कहीं पे भी सीड लगा देंगे तो वहां से क्या हो जाएगा, एक प्लांट उग जाएगा। लेकिन कुछ कुछ प्लांट्स के अंदर सीड के अलावा, ठीक है, सीड के अलावा जो दूसरे वेजिटेटिव पार्ट्स होते हैं, कौन कौन से वेजिटेटिव पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं हमारे बॉडी में, आ, हमारे बॉडी में नहीं, प्लांट्स के अंदर कौन कौन से होते हैं। सबसे पहला होगा लीव्स, ठीक है, दूसरा होगा रूट्स, स्टेम्स, ठीक है। फ्लावर्स को छोड़ के, सीड को छोड़ के बाकी जो भी पार्ट्स से, ठीक है, प्लांट्स के जो जिस भी पार्ट से अगर एक नया ऑर्गेनिज्म डेवलप हो जाए, ठीक है, एक नया प्लांट बन जाए, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहेंगे, वेजिटेटिव प्रोपगेशन, ठीक है। वेजिटेटिव प्रोपगेशन का सिंपल सा मीनिंग क्या है कि डेवलपमेंट ऑफ एन ऑर्गेनिज्म या फिर development of an plant from vegetative parts, ठीक है, from vegetative parts, different vegetative parts. कभी कभी लीव्स के अंदर से क्या हो जाएगा, एक प्लांट ग्रो हो जाएगा। इसका एग्जांपल है ब्रायोफाइटा, ठीक है, ब्रायोफाइटा हम लोग ने भी इलेवेंथ में पढ़ा हुआ है, ठीक है। ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा एक फाइलम है किंगडम प्लांटे के अंदर, ठीक है। तो अगर उसके ब्रायोफाइटा के अंदर जनरली लीव्स के अंदर से प्लांट ग्रो हो जाते हैं, ठीक है। स्टेम्स आप लोग ने घर पे देखा होगा कि आपके घर पे रोज का रोज का हम लोग स्टेम काट के लगा देते हैं, ठीक है, उससे एक नया ऑर्गेनिज्म हो जाता है। या फिर हिबिस्कस का हम लोग स्टेम लेके आते हैं बाहर से और काट के एक जगह पे लगा देते हैं और उससे भी क्या हो जाता है, एक नया प्लांट ग्रो हो जाता है, ठीक है। तो स्टेम से भी, तो इस चीज को हम लोग क्या कहते हैं, वेजिटेटिव प्रोपगेशन। समझ में ये बात। अब कुछ चीजें दी हुई है वेजिटेटिव प्रोपगेशन के अंदर, जैसे सबसे पहला एक दिया हुआ है कटिंग, ठीक है। वेजिटेटिव प्रोपगेशन के नीचे एक छोटा सा टॉपिक दिया हुआ है जिसका नाम है कटिंग। अब कटिंग का मतलब क्या है, कटिंग का सिंपल सा मतलब है किसी चीज को कट करके लगाना। ये पूरा एक आर्टिफिशियल मेथड है, ठीक है। कटिंग एक आर्टिफिशियल मेथड है जो मैंने अभी तुम लोग को बताया कि जैसे आप हिबिस्कस का प्लांट लो, ठीक है, कहीं दू, दूसरी जगह हिबिस्कस का प्लांट लगाया हुआ और मुझे उसको अपने घर पे लगाना है, तो मैं क्या करूंगा, उस प्लांट का छोटा सा एक स्टेम कट करके लेके आऊंगा और अपने यहाँ पे उसे मिट्टी में लगा दूंगा, ठीक है। कुछ टाइम बाद क्या होगा, उस स्टेम से, ठीक है, मेरे मुझे यहाँ सीड की जरूरत नहीं पड़ रही है, उस स्टेम से ही क्या हो जाएगा, एक नया प्लांट ग्रो हो जाएगा, ठीक है, एक नया प्लांट ग्रो हो जाएगा। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, कटिंग, ठीक है। समझ में आ रहा है, इतनी बात समझ में आ गई। दूसरा एक टॉपिक है जिसे ग्राफ्टिंग कहा जाता है, ठीक है, देखो ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। ग्राफ्टिंग में क्या किया जाता है, ग्राफ्टिंग के अंदर हम लोग दो अलग अलग, ठीक है, दो अलग अलग, फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ। एक मैंगो का ट्री है, ठीक है, एक मैंगो का ट्री है जिसके अंदर प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, जो मैंगो प्रोड्यूस बहुत ज़्यादा करता है, लेकिन उसका इम्यून सिस्टम बहुत वीक है, मतलब उसके अंदर कीड़े कीड़े काफ़ी ज़्यादा लग जाते हैं, ठीक है, इंसेक्ट्स काफ़ी ज़्यादा लग जाते हैं, जिसके वजह से वो उसका प्रोडक्शन इतना ज़्यादा हमको नहीं मिल पाता, ठीक है। प्रोडक्शन वैसे ट्री बहुत ज़्यादा कर रहा है लेकिन हमको वो प्रोडक्ट मिल नहीं पा रहा है। और वहीं एक दूसरा मैंगो का ट्री है जिसका इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा है, ठीक है, जिसका इम्यून सिस्टम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, बट उसके अंदर प्रोडक्शन ज़्यादा अच्छा नहीं है। समझ में आ रही है बात, ठीक है। एक मैंगो का ट्री है जिसका जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, लेकिन इसका जो इम्यून सिस्टम है वो इतना अच्छा नहीं है, ठीक है। और एक दूसरा मैंगो का ट्री है जिसका प्रोडक्शन क्या है, बहुत कम है, ठीक है, मुझे ज़्यादा मैंगोज मिलते ही नहीं है इस प्लांट से, लेकिन इसका जो इम्यून सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो मैं क्या करूँगा, देखो ये वाली बॉडी, ठीक है, ये रूट से कनेक्टेड है, ये वाला जो प्लांट है ये रूट से कनेक्टेड है, तो मैं क्या करूँगा, इस प्लांट का, ठीक है, इस प्लांट का स्टेम काट के लाऊंगा, ठीक है, इस प्लांट का इस प्लांट का स्टेम काट के लाऊंगा और उस स्टेम को इस प्लांट के अंदर फिक्स कर दूंगा बाय ग्राफ्टिंग मेथड। किस मेथड से? By grafting method. देखो कैसा समझाता हूं मैं आपको। ये एक स्टेम है, ठीक है, इसको मैं कुछ इस इस फॉर्म में काटूंगा, ठीक है, चीजें मिटा देता हूं यहाँ पे। तो इस स्टेम को मैं कुछ इस फॉर्म में काटा, ठीक है, और मैंने यहाँ से एक स्टेम लिया, उसको भी मैंने ऐसा काटा कि ये दोनों फिक्स हो जाए एक दूसरे के ऊपर, ठीक है, समझ में आ रहा है। यहाँ पे दो अलग अलग प्लांट्स के ऊपर, दो अलग अलग प्लांट्स थे, उन दोनों को मैंने क्या कर दिया, एक जगह पे फिक्स कर दिया और उसको मैंने थ्रेड से बांध दिया, ठीक है। अब कुछ दिन बाद कुछ दिन बाद जब आप उस प्लांट को देखोगे, नोटिस करोगे, तो ये दोनों पार्ट एक दूसरे से जुड़ गए होंगे, ठीक है बच्चों, ये दोनों पार्ट एक दूसरे से क्या हो गए होंगे, जुड़ गए होंगे, और इसके ऊपर से दूसरा प्लांट ग्रो होगा। तो इसमें जो प्लांट बनेगा, इसमें जो फ्रूट बनेगा मैंगो का, उसका इम्यून सिस्टम तो अच्छा ही होगा, क्योंकि इस प्लांट का इम्यून सिस्टम भी अच्छा था, ठीक है, साथ साथ इसके जो प्रोडक्शन होगा वो भी काफी ज्यादा होगा। समझ में आ रहा है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को ही हम लोग क्या कहते हैं, ग्राफ्टिंग। समझ में ये बात, ठीक है। तो हम लोग कटिंग समझ गया, ग्राफ्टिंग समझ गया, और एक छोटा सा टॉपिक बचा है जिसका कहते जिसका नाम है टिश्यू कल्चर, ठीक है। तो टिश्यू कल्चर आपके बुक में दो ही तीन लाइन का इस लेसन में दिया हुआ है, लेकिन आप पहले से पढ़ते आ रहे हो टिश्यू कल्चर का मतलब क्या होता है। टिश्यू कल्चर मतलब होता है कि हम लैब में, ठीक है, हम लैब में एक न्यूट्रिटिव मीडियम रखते हैं, ठीक है। न्यूट्रिटिव मीडियम कौन सा मीडियम होता है, जनरली हम लोग अगार जेल का यूज करते हैं, जो कि रेड एल्गी से मिलता है हम लोग को, ठीक है। रेड एल्गी हम लोग ने पढ़ा है, तो रेड एल्गी से एक जेल मिलता है जिसको कहते हैं अगार जेल, वो बहुत ही न्यूट्रिटिव मीडियम होता है। तो उस मीडियम के अंदर हम लोग कुछ प्लांट सेल्स डाल देते हैं और उन न्यूट्रिटिव मीडियम के अंदर वो सेल्स क्या होने लगता है, जर्मिनेट होने लगता है, और वहां से हम लोग को एक नया प्लांट मिल जाता है। समझ में आ रहा है? तो ये भी एक टाइप का एसेक्सुअल reproduction ही हुआ, क्योंकि यहाँ पे कोई भी फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस नहीं हो रही है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी दो अलग अलग गैमेट नहीं मिल रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ एक सेल था और वही सेल क्या हो रहा है, वापस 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 डिवाइड हो रहा है। समझ में आ रहा है? तो ये जनरल सा कंसेप्ट है टिश्यू कल्चर का। टिश्यू कल्चर जनरली हम लोग लैब में ही करते हैं, बाहर ये पॉसिबल नहीं है। समझ में आया? तो आपका एसेक्सुअल Reproduction का टॉपिक यहाँ पे खत्म होता है, ठीक है। आई होप आपको एसेक्सुअल Reproduction कंप्लीटली समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में जब हमारा लेक्चर थ्री होगा उसमें हम लोग कंटिन्यू करेंगे सेक्सुअल Reproduction, ठीक है, जो हायर प्लांट में होने वाला है। समझ में आया? तो आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है, आपको ये सारी चीजें कंसेप्ट समझ में आ रहे हैं, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप नए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अगर आप नए हो तो मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि हमारे चैनल पे सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक सारे चीजें, सारे सब्जेक्ट के लेक्चर्स अपलोडेड है, ठीक है। तो अगर आपका भाई बहन या फिर आपके दोस्त जो इन किसी भी क्लासेस में होंगे उन्हें जरूर रिकमेंड करना ये सारी चीजें, ठीक है, ताकि उनका भी भला हो पाए। तो ठीक है, इसी के साथ हम एंड करते हैं इस लेक्चर को। आई होप आपको चीजें समझ में आई होंगी। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए कीप लर्निंग।